दोस्तों नमस्कार, सबसे पहले स्वागत है आप सभी को आपके अपने स्टडी चैनल पे। दोस्तों बिहार बोर्ड के तरफ से मैट्रिक के छात्र छात्राओं का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आप लोग मैट्रिक के रिजल्ट कैसे चेक करेंगे बिना किसी दिक्कत के, और कौन से सब्जेक्ट में कितना अंक आया है और डिवीजन उनका क्या हुआ है, फर्स्ट हुआ है, सेकेंड हुआ है या थर्ड हुआ है या फेल हुए हैं, वो सभी डिटेल आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा। आप लोगों को वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखना है, ताकि जो भी अपडेट आएगा मैं आप लोगों को टाइम टू टाइम अपलोड करके बता दूंगा। तो चलिए बिना समय गंवाते आप लोगों को पूरा प्रोसेस बता देता हूं कि रिजल्ट आप लोगों को कैसे चेक करना है।
दोस्तों रिजल्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल, लैपटॉप या पीसी के क्रोम ब्राउजर को ओपन करिए और गूगल सर्च बार में टाइप करिएगा L N M U info dot in. जैसा आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पे, ऐसे आप लोगों को टाइप करना है और सर्च कर देना है। जैसे ही टाइप करके सर्च करिएगा तो अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, जैसा आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। ठीक है, आप लोगों को इस साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप लोग डायरेक्ट इस साइट पे आ जाइएगा। ठीक है दोस्तों, नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ जानकारी भी दी जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे आ चुकी है, Bihar board matric result जारी, ऐसे चेक करें अपना रिजल्ट। तो इससे भी आप लोग क्लिक करके चेक कर सकते हैं, नहीं तो आप लोगों को ऊपर में ही एक लिंक मिलेगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सर्च बार में यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे Bihar board 10th result 2022 जारी, चेक नाउ, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, जैसा आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। ठीक है, आप लोगों को आना है नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को रिजल्ट से रिगार्डिंग सभी अपडेट मिल जाएगा। इसके बाद आप लोगों को रिजल्ट चेक करना है तो यहाँ पे आप लोगों को रिजल्ट लिंक भी एक्टिवेट कर दिया गया है। दोस्तों देखिए यहाँ पे बहुत सारे लिंक दिया गया है। आप कहिएगा कि आप लोग की मार्क सहित हम कैसे डाउनलोड करेंगे, तो देखिए यहाँ पे भी लिंक मैंने दे दिए हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकेंगे ब्रैकेट में टेंथ या मैट्रिक विथ मार्क्स, तो मार्क्स के साथ आप लोग कैसे करेंगे, तो यहाँ पे लिंक फोर पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही लिंक फोर पे क्लिक करिएगा तो अगला इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को अपना रोल कोड, रोल नंबर और ये कैप्चा को ऐड करके फिल कर देना है। चलिए मैं एक स्टूडेंट का रिजल्ट चेक करके आप लोगों को दिखा देता हूँ मार्क सहित। तो एक स्टूडेंट का रोल कोड है बासठ जीरो तिरसठ और उसका रोल नंबर है डबल टू और यहाँ पे ट्रिपल जीरो है, इसके बाद वन सिक्स है। इसके बाद इस कैप्चा का देखिए चार और दो कितना होगा, छः, तो यहाँ पे छः टाइप कर देते हैं। इसके बाद सर्च रिजल्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही सर्च रिजल्ट पे क्लिक करिएगा तो आपका रिजल्ट जो है वो शो हो जाएगा। थोड़ा वेट करिए, आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट शो होगा। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे आपका रिजल्ट शो हो चुका है, स्टूडेंट का नाम भी आ चुका है। अब आप लोगों को कौन से सब्जेक्ट में कितना अंक आया है ये यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यहाँ देख लीजिए आप लोग। तो इस रिजल्ट को प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट रिजल्ट पे क्लिक करके आप अपने इस रिजल्ट को प्रिंट कर सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी समझ में आ चुका है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।